Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग social pharmacy में चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर नंबर टू, जहां आज हम लोग पढ़ने वाले हैं epidemiology के बारे में। ठीक है ना, कोई बहुत ज्यादा टफ टॉपिक नहीं है, बहुत सिंपल सा टॉपिक है। इसके बारे में भी हम लोग जानते हैं, बस हमको ये समझना है कि इसके अंदर हमें लिखना क्या है, है ना। और कुछ छोटी-छोटी टर्म्स आने वाली हैं। तो epidemiology को समझने से पहले हमको कुछ टर्म्स समझने होंगे, और वो टर्म्स क्या हैं, कुछ टर्म्स आने वाले हैं जो कि हमारे सिलेबस में मेंशन्ड हैं। तो वो टर्म्स क्या है, शुरुआत होगी हमारी epidemic से, जिससे कि हम लोग epidemiology को अच्छे से समझ सके। epidemic से मतलब क्या है, ठीक है ना। तो epidemic का अगर नॉर्मल सी बात की जाए तो epidemic का मतलब होता है एक कोई एरिया, एक तरह से, ठीक है ना, कोई स्पेसिफिक, कोई specific geographical area, that is called epidemic. Simple सा मीनिंग ये है, कोई एक खास एरिया, पूरी दुनिया नहीं, पूरा देश नहीं, कोई एक खास एरिया, उस एरिया को हम लोग epidemic बोल देते हैं। ठीक है, तो the Centers for Disease Control and Prevention, जो सीडीसी है, Center for Disease Control and Prevention describes an epidemic. Epidemic को कैसे डिस्क्राइब करता है? As an unexpected increase in the number of disease. ठीक है, अगर हम epidemic डिजीज की बात करें तो सीडीसी कहता है कि जो epidemic डिजीज है उसका मतलब क्या है, अनएक्सपेक्टेड, अचानक से, बिना किसी वजह के, increase in number of disease, किसी एक खास बीमारी के नंबर के, आ, नंबर्स में क्या कर जाना, इजाफा हो जाना, इंक्रीज कर जाना इन स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया, किसी खास एरिया में, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ एग्जांपल है yellow fever, small pox, measles, polio are prime examples of epidemics. Epidemics यानी कि जो पोलियो वगैरह था पहले किसी खास खास एरिया में बहुत ज्यादा हुआ करते थे, अब तो काफी हद तक पोलियो वगैरह क्या है, इरेडिकेट कर दिया गया है। ठीक है, तो epidemic की अगर हम बात करें तो epidemic disease does not necessarily have to be contagious. अगर कोई बीमारी epidemic है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कंटेजियस है। कंटेजियस मतलब छूने भर से फैल जाए, जैसे कि अपनी पोलियो। क्या पोलियो छूने से फैलता है? नहीं। तो epidemic डिजीज का मतलब ये नहीं है कि वो छूने से फैल जाएगी, ठीक है ना। बीमारी हो सकती है, कोई ऐसी बीमारी है जो किसी खास एरिया में ज्यादा हो रही है। जैसे कि और एग्जांपल की बात करें, West Nile fever and rapid increase in the obesity. Obesity is also a disease, बीमारी है ओबेसिटी, है ना, जो कि किसी खास एरिया में ज्यादा पाई जाती है, मोटे लोग पाए जाते हैं खान पान की वजह से। आल्सो कंसीडर्ड एपिडेमिक्स, इनको भी हम एपिडेमिक्स कहते हैं। Epidemics can refer to a disease और अदर स्पेसिफिक हेल्थ रिलेटेड बिहेवियर। कोई बीमारी हो सकती है, ठीक है ना, या हेल्थ से रिलेटेड कोई बिहेवियर हो सकता है, जैसे कि स्मोकिंग। तो स्मोकिंग भी क्या है, epidemic उसमें आ जाता है। With rates that are clearly above the expected occurrence in a community और रीजन, और उसका जो रेट है वो नॉर्मल से ज्यादा होता है किसी कम्युनिटी में या किसी रीजन में, रीजन मतलब किसी एरिया में। तो सिंपल सी बात होगी, epidemic कोई एक पर्टिकुलर एरिया और epidemic डिजीज उस एरिया में अचानक से किसी बीमारी का बढ़ जाना। ओके, अब बात समझ में आ गई। तो epidemic का मतलब किसी एरिया के अंदर होने वाली बीमारी की बात चल रही है। तो epidemiology, हम उस बीमारी को स्टडी करेंगे, तो लॉजी हो गया epidemiology. तो एपी का मतलब अमंग, डेमोस मतलब पीपल, लोगोस मतलब स्टडी। लोगों के बीच में होने वाली उस बीमारी को हम लोग क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। क्यों हो रही है, किस लिए हो रही है, क्यों इतना फैल रही है, वगैरह वगैरह तमाम बातें, ठीक है। तो epidemiology को अगर हम डिफाइन करते हैं, it is defined as the detailed scientific study. Detail scientific study होती है, पूरा डिटेल में एक एक चीज बारीकी से समझते हैं। क्या क्या चीज समझनी होती है हमें, फ्रीक्वेंसी किस रफ्तार से फैल रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन कहां कहां फैल रहा है, एंड डिटर्मिनेंट्स क्या क्या कारण है उसके फैलने के, ऑफ डिजीज और डिसेबिलिटी इन सोसाइटी। कोई डिजीज हो सकती है, कोई डिसेबिलिटी हो सकती है ना, कोई हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो किस रफ्तार से फैल रही है, कहां कहां कितना डिस्ट्रीब्यूशन है, कितना कवर कर रही है एरिया, और क्या क्या उसके कारण है। द स्टडी कवर सोर्स, ठीक है ना, जो epidemiology की स्टडी होती है वहां पे सोर्स, उसके सोर्सेस क्या है, मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन क्या है of an infection occurring endemically और erupting as an epidemic in community. तो मेनली यहां पर हम लोग क्या स्टडी करते हैं, उसके सोर्सेस और मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन, जिससे कि हम उसको रोक सके। बात समझ में आ गई, क्लियर है? ओके, तो epidemiology बात क्लियर हो गई। अब आते हैं इसके अंदर कुछ बातें थी जैसे कि फ्रीक्वेंसी, ये एक्सप्लेन करना जरूरी है कि डिजीज फ्रीक्वेंसी से क्या मतलब है। तो डिजीज फ्रीक्वेंसी से क्या मतलब है, measurement of frequency of disease और डिसेबिलिटी और डेथ, है ना, चाहे वो डिजीज हो, डिसेबिलिटी हो या डेथ हो, उसकी फ्रीक्वेंसी से क्या मतलब है। And summarising this information in the form of rates and ratio, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या हो गया, कोई बीमारी के कितनी रफ्तार है और किस रेशो में है। रेशो का मतलब उसका prevalence rate, incidence rate, death rate etcetera, ये सारी रेट की बात होती है, ठीक है। These rates are required for comparing the frequency in different population. In rates की जरूरत पड़ती है कि हम इसकी फ्रीक्वेंसी को क्या कर सकें, अलग-अलग जो पॉपुलेशन है, बच्चों में, बूढ़ों में, लेडीज में, जेंट्स में, अलग-अलग इसको क्या करें, देख सकें किसमें किस रफ्तार से ये फैल रहा है। क्लियर है बातें? नाउ डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन में क्या है, this involve the determination of the pattern of the disease.
पैटर्न क्या डिजीज का, ठीक है, in relation to time, place and person. अगर कोई समय है, मान लो जैसे कि डेंगू वगैरह होता है, बरसात के बाद फैलता है, ठीक है, प्लेस किसी खास एरिया में फैल रहा है, जो साफ सुथरे इलाके वहां पे नहीं फैल रहा है, जहां गंदगी भरी रहती है वहां फैल रहा है। पर्सन किन लोगों में ज्यादा हो रहा है, बच्चों में, बूढ़ों में, स्त्रियों में, लेडीज में, ठीक है ना, <laughs> लेडीज स्त्री एक ही बात हो गई, जेंट्स में, ठीक है। तो हमें ये डिस्ट्रीब्यूशन देखना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूशन फैलाव कहाँ है, किस समय हो रहा है, कौन सी जगहों पर खास खास हो रहा है, किन लोगों में ज्यादातर पाया जा रहा है। तो ये होता है डिस्ट्रीब्यूशन हमारा। एपिडेमियोलॉजिस्ट जो इसको एग्जामिन करते हैं लोग, examine whether there has been an increase और decrease of disease over a given period of time, whether the disease is occurring more in women और मेन। तो वही बात बोल रहा है, किसी खास पीरियड ऑफ टाइम में कोई बीमारी घट, कब घटती है, कब बढ़ती है, किन लोगों में ज्यादा पाई जा रही है, ठीक है। दोनों कहीं ना कहीं ऊपर और नीचे वाली बात एक ही है, ऊपर वाली बात को नीचे थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया गया है, तो दोनों को मिलाकर के एक पॉइंट बना सकते हो आप लोग। डिटर्मिनेंट्स, कारक उसके। This aspect cons-, this aspect is concerned with the testing etiological hypothesis. Etiological, यहाँ पे हम लोग क्या है, डिजीज के कारणों को ढूंढते हैं और हाइपोथेसिस बनाते हैं कि शायद इस वजह से बीमारी फैल रही है, कि शायद इस वजह से बीमारी फैल रही है जब कोई बीमारी नहीं होती है, है ना। जैसे कि कोविड नाइन्टीन फैल रहा था तो हमें समझ में नहीं आ रहा था किस किस कारणों से फैल रहा है, हमने फिर हाइपोथेसिस बनाई और उसको फिर चेक किया। तो हमारी जो यहाँ पे हाइपोथेसिस होती है, हम शुरुआत में हमें पता नहीं होता कि एग्जैक्ट कैसे फैल रही है वो, तो हम उस हाइपोथेसिस की टेस्टिंग करते हैं कि शायद वो हवा से फैल रही है, पानी से फैल रही है, छूने से फैल रही है, ठीक है। उनकी टेस्टिंग चल रही है, डिटर्मिनेंट्स कारण ढूंढ रहे हैं हम लोग, and identifying underlying cause and risk factor, क्या क्या कारण है और रिस्क फैक्टर, रिस्क फैक्टर मतलब संभावनाएं क्या है डिजीज होने की, ठीक है। This aspect of epidemiology is known as analytical epidemiology, ठीक है। तो ये जो डिटर्मिनेंट्स है, इस पहलू को हम लोग एनालिटिकल epidemiology भी कहते हैं। सिंपल सी बात होगी, जब भी epidemiology को आप एक्सप्लेन करेंगे, दो नंबर में आया है या तीन नंबर में आया है, ठीक है, तो epidemiology को जब एक्सप्लेन करेंगे तो पहले इसमें आप epidemic का मतलब समझाएंगे। epidemic को समझाने के बाद उसके अंदर जब डेफिनेशन लिखोगे तो तीन बातें आएंगी, फ्रीक्वेंसी, डिस्ट्रीब्यूशन और डिटर्मिनेंट्स। फिर इन तीनों को आप लोग एक्सप्लेन कर दोगे। इस तरह से हमारी epidemiology की जो डेफिनेशन है वो कंप्लीट हो जाएगी। क्लियर है? आगे आते हैं, epidemiology का एम क्या है, ठीक है ना। इसका एम है to describe and the distribution and size of the disease, कितना, क्या डिस्ट्रीब्यूशन है और कितनी बड़ी पॉपुलेशन को इसने इन्फेक्ट किया है, हम ये देखना चाह रहे हैं। To identify the aetiological factor, उसके कॉज क्या है, कारण क्या क्या है, ठीक है, डिजीज के। To provide the data required for planning, implementation and evolution of the health programme. जब हमको ये पता होगा कि किन किन लोगों में फैला है, कितनी बड़े पॉपुलेशन में फैला है, तब हमें आइडिया लगेगा कि हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए हेल्थ सर्विस प्रोवाइड करने के लिए क्या इंप्लीमेंटेशन लागू, क्या चीजें लागू करें हम लोग, और एवोल्यूशन ऑफ हेल्थ प्रोग्राम, और जो हमारे हेल्थ प्रोग्राम हमने लागू किए हैं वो किस हद तक सफल हुए हैं, लोगों तक पहुँचे हैं कि नहीं पहुँचे हैं, उनसे लोगों को लाभ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये सारी चीजें हमें तभी पता चलेंगी जब हम लोग क्या करेंगे, epidemiology पढ़ेंगे या उसकी स्टडी करते हैं, यानी कि epidemiology को जब हम लोग पढ़ते हैं। तो ये इसका एम हो गया। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव ये है, हम चाहते हैं जब हमको epidemiology पढ़ी हमने, उसके कारण वगैरह हमें सब समझ में आ गए किन कारणों से बीमारी फैल रही है, तो क्या होगा, reduce incidence and prevalence of disease. Objective ये होगा अल्टीमेटली हम बीमारी को कम कर पाएँगे, ठीक है। To help to eradicate, eradicate मतलब जड़ से खत्म करना, एलिमिनेट द डिजीज, उस बीमारी को हम लोग जड़ से खत्म कर पाएँगे। To promote the health and wellbeing of society, हम प्रमोट कर पाएँगे। जैसे कि कोरोना के केस में हम लोगों ने प्रमोट कर किया था कि मास्क पहनो, हाथ बार बार धुलो, ये चीज हम कब कर पाए थे? जब हम, हम लोग उसको समझ पाए थे। तो ये इसके ऑब्जेक्टिव होते हैं epidemiology के, सिंपल। अब एप्लीकेशन, कहीं ना कहीं एप्लीकेशन ऊपर से मिलते जुलते आ जाएँगे, ठीक है ना। कहाँ कहाँ अप्लाई करते हैं इसको हम लोग? To study the history of disease. अगर कोई बीमारी है, जैसे कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस पहली बार तो आया नहीं, कोरोना वायरस के रूप पहले के भी मौजूद हैं, लेकिन ये कुछ बदला हुआ रूप था कोरोना वायरस का, है ना। इसे कोरोना वायरस कोव टू कहा गया था इसे। तो history of disease pattern in the population, तो हम लोग पॉपुलेशन के अंदर बीमारी का क्या पैटर्न है इससे हमें यह पता चलता है, हमको कारण पता चलते हैं। To search the cause of the disease, disease के कॉज क्या है। To arrive at community diagnosis, ठीक है, हम किसी कम्युनिटी में उसको डायग्नोज करना, जब हमें पता चल जाता है इस कम्युनिटी में, इस एरिया में ये बीमारी फैल रही है, उससे क्या होगा, this is necessary for initiating preventive and control measure. जब हमें यह समझ में आ गया कि इस कम्युनिटी में बीमारी फैल रही है, तो हम लोग प्रिवेंटिव, रोकथाम के उपाय और कंट्रोल करने के तरीकों को अप्लाई कर पाएँगे वहाँ पर। To plan and evaluate health service, इस कम्युनिटी में कौन-कौन सी हेल्थ सर्विस हमें देनी है और उसकी जाँच पड़ताल कर पाएँगे, उसे एवोल्यूट कर पाएँगे। जब सर्विस हमने लागू कर दी, पाँच महीने छह महीने बाद फिर हम उसकी क्या करते हैं, आंकते हैं कि हमने जो सर्विस दी है इस कम्युनिटी में इस बीमारी को ठीक करने के लिए, क्या ये सर्विस पूरी तरह से सफल रही या नहीं रही। इवोल्यूशन ऑफ इंडिविजुअल रिस्क, किसी एक इंसान को उस बीमारी से होने वाले खतरा, रिस्क क्या-क्या है। Search for cause and risk factor, बीमारी के कॉज और रिस्क फैक्टर क्या-क्या हो सकते हैं। Identification of disease syndrome, disease के सिंड्रोम को हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं। तो ये इसके एप्लीकेशन आ जाएगा, ठीक है ना। अपने सिलेबस में क्या लिखा हुआ है, एक तो epidemiology की डेफिनेशन जो हमने ऊपर पढ़ी थी और ये एप्लीकेशन, ये दो बातें अपने सिलेबस में मेंशन है, बट जब आएगा epidemiology 2-3 नंबर में या 5 नंबर में तो उसमें हम लोग अपना एम और ऑब्जेक्टिव को भी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अपने सिलेबस में कह रहा है कुछ खास खास टर्म्स जिन्हें हमें समझना है। कौन कौन से टर्म्स हैं? जैसे कि outbreak. Outbreak का मतलब होता है, outbreak की अगर इंग्लिश समझोगे तो outbreak मतलब होता है फूटना, एकदम से फैल जाना कोई चीज, उसको हम outbreak कहते हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है an outbreak is when an illness happens in unexpected high number. Unexpected जैसा सोचा ना हो उतनी ज्यादा तादाद में हो जाना, दैट इज कॉल्ड outbreak. जैसे कोरोना हुआ था। It may stay in one area, ऐसा हो सकता है कि ये बीमारी किसी एक एरिया में रह जाए या एक्सटेंड कर जाए मोर वाइडली, या और बड़े इला-, इलाके में फैल जाए। An outbreak can last days और ईयर्स। ये जो outbreak होता है कई बार कई दिनों तक रहता है या साल तक भर भी रह सकता है। तो दिनों का भी आइडिया है, जैसे कि डेंगू मलेरिया फैलता है कुछ दिनों तक रहता है, और साल भर का भी अब आप लोगों का एक्सपीरियंस है प्रेजेंट टाइम पर कि कोरोना फैला था तो साल भर के लिए लॉकडाउन लगा था। ओके, समटाइम्स कई बार experts consider a single case of contagious disease to be an outbreak. कई बार जो एक्सपर्ट्स होते हैं ना, सिंगल केस, पूरी आबादी में एक इंसान बीमार हुआ और उसको बोल दिया outbreak. यस, ऐसा भी होता है। क्यों? पूरी इतनी बड़ी आब-, आबादी है 4-5 लाख लोगों की और एक इंसान को पाया गया, हमने बोल दिया outbreak है। ऐसा क्यों बोल दिया? उसका रीजन क्या है? This may be true if it is an unknown disease. ऐसा सच तब होता है अगर ये बीमारी अननोन है। भाई बीमारी का पता हो तो हम इलाज कर सकते हैं, लेकिन कोई अननोन बीमारी अचानक से किसी के अंदर पाई गई है तो वो कहीं और भी हो सकती है, किसी और को भी लग सकती है जिसका आइडिया ही नहीं है, तो उसको outbreak बोल दिया जाता है। If it's new to a community और if it's been absent from a population for a long time. तो कौन सी ऐसी बीमारी है, किस प्रकार की बीमारी है, अगर एक इंसान के अंदर ही मिली तो उसे outbreak, outbreak करार दे दिया जाएगा। हमारे दिमाग में क्या होता है कि अचानक से लाखों लोगों के अंदर फैल गई बीमारी तो उसे outbreak कहा जाएगा। नहीं, एक इंसान को होगा तो भी कहा जाएगा अगर वो बीमारी नई है या वो बीमारी कई सालों से, बीसों साल, तीसों साल, पचासों सालों से बीमारी नहीं पाई गई थी उस कम्युनिटी में, अचानक से किसी एक के अंदर देखने को मिल गई है तो खतरे की घंटी बज गई, outbreak हो गया। बात समझ में आ रही है? नाउ pandemic, pandemic तो पता ही है, pandemic कोरोना pandemic था पूरा जिसमें दुनिया कवर होती है ना। pandemic इज डिजीज, डिजीज का outbreak. देखो इसलिए outbreak मैंने पहले समझाया, एक बीमारी का outbreak होना डेट स्प्रेड अक्रॉस कंट्री और कंटिनेंट्स।
कई देशों में या कंटिनेंट या महाद्वीपों में, है ना, सात महाद्वीप हैं अलग अलग, या और कंट्रीज कई बार एक साथ जुड़ी हुई होती हैं, तो एक साथ कई कंट्री में फैल जाए या कई महाद्वीपों में एक साथ फैल गई तो उसे हम pandemic कहते हैं। It affect more people and take more life, ये ज्यादातर ज्यादा लोगों को अफेक्ट करती है और ज्यादा जानें ले लेती है देन एन epidemic, epidemic के कंपैरिजन में। The World Health Organization declares COVID nineteen to be a pandemic. बड़ा अच्छा एग्जांपल है इसका pandemic का। When it became clear that the illness was severe and that it was spreading quickly over a wide area. ठीक है कि ये सीरियस एक बीमारी है और बहुत जल्दी बड़े एरिया में फैल रही है। ओके, pandemic हो गया। Endemic, epidemic, pandemic, endemic, clear cut रहना दिमाग में, डेफिनेशंस आती हैं, वन मार्क्स क्वेश्चन ही फंसता है इसका। Something is endemic if it is found in a particular geographic area, ठीक है, किसी खास ज्योग्राफिक एरिया में पाया जाएगा। तो अब मुद्दा ये आता है pandemic, epidemic, endemic में अंतर क्या है, देखेंगे अभी। किसी एक खास ज्योग्राफिक एरिया में पाया जाए, पॉपुलेशन में पाया जाए या किसी रीजन में पाया जाए। An endemic disease is constantly present in a particular area, वो उस जगह पर लगातार पाई जाती है। जैसे कि malaria for example is considered endemic in certain countries and region, है ना, कुछ खास इलाकों में मलेरिया बार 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 होता रहता है, किसी खास टाइम पे फैलता ही फैलता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, endemic कहते हैं। अब तीनों का हम लोग जरा डिफरेंस देख लें, क्या डिफरेंस है। तो देखो endemic, endemic क्या है, कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट, लगातार मौजूद है किसी पॉपुलेशन या हिस्से में, विद रिलेटिवली लो स्प्रेड, और इसका फैलाव कम है। आप मतलब हम देखते हैं मलेरिया आए दिन किसी ना किसी को हो ही जाता है और किसी खास जैसे बरसात के बाद में बहुत ज्यादा फैलता है, ठीक है ना, लेकिन लगातार बना रहता है। ऐसा नहीं कि मलेरिया कभी खत्म हो गया फिर दो तीन साल बाद आया, ऐसा नहीं होता, वो मलेरिया केस आते रहते हैं थोड़े बहुत। Epidemic, sudden increase in cases spreading through a large population, अचानक से कोई बीमारी एकदम से फैलती है, वो हर समय नहीं होती है लेकिन अचानक से फैल जाती है। Pandemic, sudden increase cases across the several country continents of the world, अचानक से पूरी दुनिया में फैल जाए, ठीक है। तो देखो endemic क्या जगह जगह पे है, बीमारी लगातार बनी हुई है। epidemic किसी एक हिस्से में एकदम से फैलती है, pandemic में पूरा ग्लोब, पूरी दुनिया को कवर कर लिया। याद रहेगा ये, वेरी इंपॉर्टेंट। अब हमारे पास एक क्वेश्चन आता है mode of transmission, कि आखिरकार बीमारियाँ फैलती कैसे हैं, है ना, mode of transmission. तो ट्रांसमिशन किस प्रकार से एक से दूसरे इंसान को बीमारी फैलेगी, तो transmission is the process by which a pathogen, pathogen मतलब जो बीमारी फैलाता है, जैसे बैक्टीरिया, वायरस या कोई और चीज, स्प्रेड मतलब फैलाता है, फ्रॉम वन होस्ट, होस्ट मतलब जिसको बीमारी दे रहा है, टू अनदर। किस प्रकार एक पैथोजन फैला रहा है बीमारी को एक होस्ट से दूसरे होस्ट के अंदर, यानी कि एक इंसान से दूसरे इंसान के अंदर।
डिजीज और infection are transmitted in many ways. जो डिजीज और इन्फेक्शन है वो कई प्रकार से फैलते हैं। It may be directly, direct छू लो इससे ही फैल सकता है, transmitted from one person to another और बाय सर्टन बैक्टीरिया, वायरस और प्रोटोजोआ और फंजाई। तो डायरेक्टली में क्या आएगा, एक इंसान ने दूसरे इंसान को छू लिया या किसी के ऊपर छींक दिया, ठीक है, तो वो जो छींक दिया है तो उसको लग गया। दूसरा हो सकता है इनडायरेक्टली हमें किसी मच्छर ने काटा तो वो इनडायरेक्ट हो गया। हमने कोई खाना खाया, उसके अंदर क्या था, कीटाणु थे, बैक्टीरिया था, हमारे पेट में चला गया, वो इनडायरेक्टली हो गया। तो दो मेथड है हमारे पास, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। तो डायरेक्ट ट्रांसमिशन में क्या है, this occur when pathogen is transmitted directly from an infected person. अगर किसी इंसान को बीमारी है और उससे डायरेक्टली दूसरे को लग जाए तो डायरेक्ट ट्रांसमिशन कहलाता है। For example if an open wound, open wound मतलब खुला हुआ जख्म, comes in contact with the blood of hepatitis B infected patient, किसी का जख्म खुला हुआ है, ठीक है ना, और दूसरा एक पेशेंट को हेपेटाइटिस बी हो रखा है, वो जख्म उसके टच में आ गया, मान लो उसने छींका तो उसका थूक गिर गया आकर उस जख्म पर, तो डायरेक्ट टच में आया तो उसे भी बीमारी लग जाएगी, ठीक है। Okay, indirect transmission, when the pathogen are not transmitted directly from the infected person but through the vectors. Vector मतलब जिनके थ्रू फैलाया जाता है, जैसे कि म-, मक्खियां हैं, मॉस्किटो हैं, टिक्स हैं, डॉग्स हैं, एटसेट्रा। किसी के द्वारा जब बीमारी फैलती है तो इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन कहलाता है, ठीक है। अब यहां पर हमारे पास कुछ तरीके हैं जिसको हम देख लेते हैं। डायरेक्ट ट्रांसमिशन में स्प्रेड थ्रू ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट मतलब होता है कोल्ड और कफ, छींक दिया, खांस दिया तो उसका थूक गिर गया किसी के ऊपर, नहीं भी गिर गया बेटा तो जब हम छींकते हैं ना तो उसके बाद जो हमारी छींक के बूंदे होती हैं थोड़ी देर के लिए हवा में रहती है। मान लो हमने अभी छींका यहाँ पर और अचानक हमारे पीछे से कोई आके यहाँ से गुजरा और उसने इनहेल कर लिया, भाई सांस तो ले ही रहा है इंसान, तो वो ड्रॉप्स के थ्रू बैक्टीरिया अंदर चला जाता है। Spread by skin, conjunctivitis, chicken pox, छू लिया किसी को, चिकन पॉक्स वगैरह किसी को छू लेते हैं ऐसे करके तो हो जाता है। स्प्रेड थ्रू ब्लड और बॉडी फ्लूइड, थूक वगैरह है या खून कटा हुआ है किसी को दूसरे के जख्म पे जाके लग गया, जैसे एचआईवी और हेपेटाइटिस। पर्सन टू पर्सन को छूने से गोनोरिया जो कि एसटीडी है अपनी, ठीक है ना, ये डायरेक्ट वाले आ गए। नाउ इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन, एयरबॉर्न, हवा से होने वाला, मीजल्स और इन्फ्लुएंजा। कंटेमिनेटेड ऑब्जेक्ट, कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे आजकल सबसे ज्यादा क्या होता है, अब तो खैर सब लोगों का मोबाइल हो गया, इसलिए आजकल किसी का ना दूसरे का मोबाइल टच नहीं करना चाहिए। पहले क्या होता था, हम लोग बोलते थे, समझना जरा बात को, पहले क्या होता था, साइबर कैफे होते हैं, अभी भी हैं, तो साइबर कैफे में क्या होता है, किसी को जुकाम है तो उसे पोंछ रहा है, पोंछा और टाइप करता जा रहा है वो, ठीक है, दूसरा बच्चा आया उसने भी टाइप किया और उसने गलती से ऐसे पोंछ लिया या अपने नाक पे लगा लिया या गलती से होंठ पकड़ लिए, ठीक है। अब आजकल क्या होता है, सेम चीज मोबाइल के लिए है, आदमी मोबाइल चला रहा है, खट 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 मोबाइल चला रहा है, मोबाइल चला रहा है, <laughs> तो उसका मोबाइल गंदा हो रखा है, खुजा रहा है, मोबाइल चला रहा है, तो किसी का मोबाइल ना छुए, ठीक है, बात समझ में आ रही है।
<laughs> वेक्टर बॉर्न, वेक्टर बॉर्न मतलब किसी के द्वारा इनडायरेक्ट में, जैसे मलेरिया है या लाइम डिजीज है। Transmission through food and water, ठीक है, कॉलरा और डायरिया आ गया, खाने और पीने की बीमारी। ट्रांसमिशन थ्रू एनिमल्स, एनिमल्स के थ्रू कौन कौन, रेबीज जब काट लेता है, एंथ्रेक्स, ठीक है। एनवायरमेंटल फैक्टर जैसे कि हुकवार्म है, जो नंगे नंगे पैर चलो जमीन के ऊपर तो पैरों के अंदर से उसके जो अंडे वगैरह होते हैं छोटे छोटे तो घुस जाते हैं, तो एनवायरमेंटल फैक्टर होते हैं ये। तो इनडायरेक्ट मतलब यहाँ पर कोई बीमार नहीं था, यहाँ पर क्या है, किसी को बीमारी है और कोई छू लेगा तो दूसरे को हो जाएगी, उससे दूसरे को फैल रही है। यहाँ पर किसी को बीमारी है नहीं, इनडायरेक्टली किसी और तरीके से फैल रहा है। क्लियर हो गया डायरेक्ट ट्रांसमिशन और इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन। quarantine खूब सुना हमने, quarantine quarantine कोरोना में बात समझ में आ गई, लेकिन यहाँ पे एक कंफ्यूजन है जो अभी बहुत बच्चों को दिक्कत आएगी कि भैया quarantine और isolation, कुछ बच्चे कहेंगे सर ये तो एक ही मतलब है दोनों का, दोनों का मतलब है अलग करना। यस, isolation का मतलब भी होता है किसी को अलग कर देना, बाकियों से काट देना, और quarantine का मतलब भी है किसी को बाकियों से अलग कर देना। फिर दोनों शब्द क्यों अलग हैं? दोनों शब्दों में अंतर है बेटा। अंतर क्या है यहां से समझ में आएगा। देखो जो quarantine होता है, जैसे quarantine हम लोग क्या बोलते थे, अच्छा दूसरे शहर से आए हो चलो quarantine हो जाओ। अगर वो इंसान दूसरे शहर से आया है जिस समय कोरोना चल रहा था, तो क्या उसका कोरोना है ही? क्या ये हंड्रेड परसेंट था? नहीं था। यानी कि हम लोग सिर्फ संदेह, शक के आधार पर उसको अलग करते थे, उसको बीमारी हो है चाहे नहीं है। जब किसी को शक के आधार पर अलग किया जाता है तो quarantine कहलाता है, और जिसको हंड्रेड परसेंट बीमारी है, श्योर है, और जब उस इंसान को हम लोग अलग कर देते हैं बाकियों से तो isolation कहलाता है। क्लियर होगी बातें? ओके, तो कह रहा है word quarantine comes from quarantina, ठीक है, और quarantine मीनिंग फोर्टी डेज है ना, पहले चलता था चालीस दिन का। Used in the Venetian language in the fourteen fifteen century. Venetian language में फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी का समय था, उस समय ये बात चलती थी। इसका म-, इसका मतलब होता है चालीस। चालीस का मतलब क्या है? And also in France the word is designated in the period during which all ships were required to be isolated before passenger and crew could go ashore during Black Death plague. जब ये ब्लैक डेथ प्लेग फैली हुई थी, ठीक है ना, तो जो लोग आते थे, ठीक है, कह रहा है to the period during which all ships, जितने भी जहाज होते थे, were required to be isolate before passenger and crew go to ash, uh, ashore during the Black Death plague, ठीक है ना। तो ये जो सारे जहाज और शिप्स वगैरह आते थे, उनके जो लोग होते थे उनको हम लोग चालीस दिन के लिए quarantine अलग कर देते थे कि भाई ब-, भले तुमको बीमारी है चाहे नहीं है, आप चालीस दिन के लिए अलग हो। वहां से ये शब्द की उत्पत्ति हो गई है quarantine.
A quarantine is restriction on the movement of people, लोगों के मोशन, लोग इधर उधर ना जाए, ठीक है, उसके मूवमेंट पे हम लोग रोक लगा देते थे, या एनिमल का या गुड्स, जानवर के ऊपर या किसी सामान के ऊपर, ठीक है, which is intended to prevent the spread of disease और पेस्ट। उसका मकसद क्या है quarantine का? कि बीमारी ना फैले। कोई इंसान कहीं से आया है, भले उसको पता, हमको तो पता ही नहीं ना उसे बीमारी है कि नहीं है, तो उसको अलग कर दिया जाता था। ओके, और, और क्या है quarantine? A specific period of time in which a person, कोई इंसान है, एनिमल है, डेट हैज डिजीज, यहां पर डिजीज नहीं होना चाहिए, मस्ट स्टे और भी, मतलब डेट हैज डिजीज और नॉट, उसे बीमारी है कि नहीं हमें नहीं पता, मस्ट बी स्टे और केप्ट अवे फ्रॉम अदर्स, दूसरों से उसे अलग रखना है, in order to prevent the spread of disease. तो बात समझ में आ गई। यहां पर quarantine का मतलब क्या है, हमें उसको अलग रखना है, चाहे भले उसे कोरोना है या नहीं, मतलब कोरोना, यहां पर कोरोना वाली बात आ रही है, बीमारी है या नहीं है। Isolation in medicine, separation of an infected individual, बेटा साफ साफ कह दिया इन्फेक्टेड, इन्फेक्टेड मतलब जिसको इन्फेक्शन है, उस इंसान को जब अलग करना, हमें पता है इसे बीमारी है, जब अलग करेंगे तो isolation कहलाता है उसे। कोई इंसान हो या ह्यूमन हो, from the healthy until the individual is no longer able to transmit the disease, उसे तब तक आइसोलेट रखते हैं, यहाँ कोई दिन डिसाइड नहीं होते, तब तक आइसोलेट रखते हैं जब तक कि उसके अंदर बीमारी खत्म ना हो जाए। अच्छा, यहां से एक बात आ गई, यहां पे तब तक रखते हैं, तो यहां पर हम लोग जैसे क्या होता है कि जैसे यहां पे 40 डेज के लिए रखते थे, पुराना जो ब्लैक डेथ प्लेग था, और कोरोना में 14 दिन के लिए क्यों रखा जाता था? वो जो 40 दिन अगर ब्लैक डेथ प्लेग की बात करूं या कोरोना के 14 दिन की बात करूं, वो वो दिन होता है, उतना समय होता है कि उतने समय में बीमारी अपने अन-, मतलब किसी को अगर होगी तो उसके अंदर पनप जाएगी और अपने लक्षण दिखा देगी। जैसे कोरोना अगर किसी को है तो वो 14 दिन के अंदर अपने आप को फैला लेगा इंसान के अंदर और लक्षण दिख जाते हैं उसके अंदर फिर, ठीक है ना। तो इसीलिए वो समय डिसाइड होता है कि कितने देर में बीमारी फैल सकती है। ओके, डिफरेंस की बात करें, isolation, isolation separate sick people with a contagious disease. Isolation separate, ये अलग कर देता है बीमार लोगों को जिनके अंदर कॉन्टेजियस डिजीज है, from people who are not sick. तो ऐसे लोग जिनके अंदर कॉन्ट-, अच्छा कॉन्टेजियस का मतलब क्या होता है? कॉन्टेजियस मतलब होता है जिसको छूने से बीमारी फैल जाए। ऐसे लोगों को जिनको बीमार हो गए हैं उनको अलग करना isolation कहलाता है, ठीक है ना। Isolate if you are sick, अगर आप बीमार हैं तो आइसोलेट कर दें और have tested positive for COVID nineteen. अगर कोविड नाइनटीन की बात करें और आप बीमार हैं तो अपने आप को आइसोलेट कर लें, ठीक है। और अगर आपको कोविड नाइनटीन का टेस्ट पॉजिटिव है तो आइसोलेट किया जाएगा, even if you don't have symptoms. अगर टेस्ट पॉजिटिव है और सिम्टम्स नहीं भी आए हैं तब भी आपको आइसोलेट किया जाएगा, तब आपको आइसोलेट कहा जाएगा, quarantine नहीं कहा जाएगा, ठीक है। Quarantine separates and restricts, अलग करता है और रेस्ट्रिक्ट्स रोकता है मूवमेंट ऑफ पीपल, लोगों के घूमने फिरने को रोक देता है, who were expose to contagious disease to see if they become sick. अगर कोई इंसान ऐसी जगह गया है जहां पे बीमारी थी और वो वापस आया है तो कहीं उसको भी बीमारी नहीं लग गई है, ये चेक करने के लिए हम उसे उतने टाइम के लिए अलग कर देते हैं जितने टाइम में बीमारी अपने सिम्टम्स दिखा सकती है। These people may have been expose to a disease and do not know it. ये जो लोग होते हैं एक्सपोज टू डिजीज, डिजीज को जा करके छू के आए हुए हैं, छू के आए हुए मतलब मान लो कोई इंसान है गया है कोरोना वाले इंसान से मिल के आया है, अब जब मिल के आया है तो भाई पता नहीं उससे मिलने गया, वहां पे हवा में भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो हमें तो पता नहीं उसे बीमारी है कि नहीं है। तो ऐसी अवस्था में expose to disease and do not know, नहीं जानते क्या they may have the disease की उसे बीमारी है, but do not show symptoms, उसको बीमारी है कि नहीं हम नहीं जानते और किसी तरह के सिम्टम्स भी नहीं दिख रहे हैं, तब हम क्या करेंगे, quarantine and stay away from others, उसको quarantine कर देंगे और दूसरों से अलग कर देंगे। When you have been in close contact with someone who has COVID nineteen, अगर आप किसी कोविड नाइनटीन मरीज, मरीज से मिलके आए हैं, उसको आपको उसके पास होकर के आए हैं, तो आपको quarantine किया जाएगा, भले आपको बीमारी हो अन्यथा ना हो। बात समझ में आ गई, quarantine और isolation का मतलब क्लियर हो गया। अब देखो एक टर्म आता है incubation period, यहां से ये चीज क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इंक्यूबेशन क्या होता है, इंक्यूबेट यानी कि जैसे मैंने बताया कि अगर आप किसी से मिलके आए हैं कोरोना वाले पेशेंट से, तो 14 दिन के अंदर वो वायरस अपने आप को आपकी बॉडी में फैला लेगा। वो जो उसको 14 दिन लगे आपको अपने उसकी बॉडी के अंदर फैलने में, उसी को कहा जाता है incubation period. ये सारे वर्ड बेटा मार्क कर लो, बार बार एक्सप्लेन नहीं करूंगा मैं, ठीक है ना। तो कितना टाइम एक, जैसे मान लो बैक्टीरिया किसी की बॉडी में घुसा और बीमारी फैलाने में उसे कितना समय लग गया, वो incubation period कहलाता है, ठीक है। The incubation period is the number of days, कितने दिन लग गए between when you are infected, जब आप इंफेक्टेड हुए with something and when you might see symptoms. आज बैक्टीरिया गया बॉडी के अंदर और सिम्टम्स दिखाई दिए 10 दिन के बाद, तो 10 दिन लगे एक बैक्टीरिया को पूरा फैलने में उसकी बॉडी में, तब वो 10 दिन कहलाया गया incubation period. और जो incubation period होता है उतने ही समय के लिए quarantine किया जाता है। ये क्वेश्चन आ सकता है।
The incubation period ends when the first sign और symptoms of the disease appear. Incubation period कब खत्म हो जाता है? जैसे ही पहला सिम्टम दिखाई पड़ता है, बस समझो incubation period खत्म, अब बीमारी चालू। अब health care professional and government official use this number to decide how long people need to stay away from other during the outbreak. ये जो incubation period होता है, यही पीरियड ये लोग गवर्नमेंट ऑफिशियल होते हैं, जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल होते हैं, डिसाइड करते हैं कि आपको कितने दिनों के लिए दूसरे से अलग रहना है। ठीक है, क्लियर है बातें? ओके, हाँ, ये भी एक बड़ा अच्छा है, contact tracing. कॉन्टैक्ट मतलब आपने किस किस से मिले हो और उसको ट्रेस करना है ना। कोरोना में बड़ा एक अच्छा केस हुआ था, कोई था, मेरे को याद नहीं आ रहा, वो किसी कहीं से आ गया था, कोई शायद आ, मुझे नहीं पता कौन था, कोई अच्छा वीआईपी, शायद फीमेल थी कोई कैंडिडेट, पता नहीं कौन था, विदेश से आया, वो किसी पार्टी में भी गया, नेताओं से भी मिला, <laughs> फिर वो कहीं गायब हो गया, तो पूरा ढूंढा गया किस किस से मिला है, पकड़ो सबको, याद आ रहा है? ठीक है, तो डायरेक्ट ट्रेस करना, ट्रेस करना वो किस किस से मिला जाकर के, कि वो सब संदिग्ध हो गए उस बीमारी के लिए। तो देखो क्या है ट्रेसिंग का कॉन्सेप्ट। कोई एक केस था मेरे पास, किसी को बीमारी है, कंफर्म बीमारी है, उससे मिलने एक दो तीन चार लोग मिलने गए। ठीक है, अब जब चार लोग मिलने गए उससे, तो क्या हुआ? अब ऐसा हो सकता है एक को तो हो गया इन्फेक्शन, तो ये क्या हुआ, if contact show symptoms और टेस्ट पॉजिटिव, इसको हो सकता है टेस्ट पॉजिटिव हो गया। ठीक है, दूसरा जो था contact shows no symptom after incubation period, चौदह दिन के बाद भी इसको इन्फेक्शन नहीं दिखाई पड़ा, ये हो गया क्या, मिस्ड कॉन्टैक्ट, ये इंसान कहाँ गया पता ही नहीं चला, तो ये मिस हो गया। May spread to new contact, अगर ये इंसान पता ही नहीं चला कहाँ गया तो ये आगे जाके फैला सकता है। चौथा इंसान जो था, इफ कॉन्टैक्ट शो सिम्टम और टेस्ट पॉजिटिव कंफर्म, ठीक है, और इसको आइसोलेट कर दिया जाएगा। आस्क अबाउट कॉन्टैक्ट, और इसे पूछा जाएगा बताओ तुमसे कौन कौन मिलने गया था, तो contact tracing, आपसे कौन कौन मिला है, ये चीज पूछी जाती है आपसे, ठीक है ना। अब देखो यहां से समझते हैं, इससे मिलने चार गए, ये मिला, इसको बीमारी हो गई, ये एडमिट हो गया, इससे मिलने ये तीन आ गए, ठीक है। आस्क अबाउट, इससे पूछा गया तुमसे कौन कौन मिला, इसने कहा भैया ये तीन लोग आए थे मुझसे मिलने के लिए, इन तीनों को लेके गए, test and watch for symptom during incubation period, इन तीनों को फिर चौदह दिन के लिए अलग, सपोज कोविड नाइनटीन की बात चल रही है, चौदह दिन के लिए अलग रखा गया, ठीक है। Repeat cycle until no new patient, अगर इनको देखा गया कि कोई भी, जैसे ये इन्फेक्टेड था, तो इससे पूछा जाएगा तुमसे मिलने कौन कौन आए, तो इस तरह से हम लोग उन लोगों को पकड़ते हैं किन किन जिन जो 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 लोग मिलने के लिए आए हुए होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर कोई भी incubation period के दौरान कोई भी सिम्टम नहीं आया, contact not at risk of developing disease, जैसे ये इंसान था, इसको इससे मिलने, इसको चौदह दिन के लिए रखा गया, अब इसको तो बीमारी नहीं थी, इससे भले दस लोग मिले हों लेकिन उनको भी नहीं होगी क्योंकि इसको नहीं थी, तो इसकी ट्रेसिंग बंद कर दी जाएगी। बात समझ में आ रही है? ट्रेस करने का मतलब क्या है?
कि अचानक इससे चार लोग मिलकर चले गए, फिर ये होता था ना कोविड नाइन्टीन बड़ा आया था, पूछते भैया तुमसे कौन कौन मिलने आया, फिर उन सबको ट्रेस किया जाता था, सबको पकड़ा जाता था कौन कौन किस किस से मिलने गया है, ठीक है। तो ये सब चलता है, that is called contact tracing, ठीक है। अब मान लो जैसे कि ये इंसान था, इसको बीमारी हुई, लेकिन इससे कोई भी मिलने नहीं आया, no contact no further spread, तो इससे कोई मिलने नहीं आया तो ये अपना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यही होती है contact tracing, ट्रेस करना, किसी को ट्रेस करना, ढूंढना। तो in public health contact tracing, तो पब्लिक हेल्थ की बात करें तो contact tracing is the process of identifying person. Contact tracing एक, अ, प्रोसेस है जहां पे हम लोगों को ढूंढते हैं who may have been expose to an infected person. ऐसे लोगों को ढूंढते हैं, जैसे ये चार लोग हैं जो कि इंफेक्टेड पर्सन से मिलके आए हुए हैं, तो उसके लिए टर्म इस्तेमाल होता है एक्सपोज्ड। ये चारों एक्सपोज हुए इस बीमारी के, ठीक है। And subsequent collection of further data to assess transmission, और फिर उसके बाद हम लोग और डाटा कलेक्ट करते हैं कि इनसे फिर और कितने लोग मिले हैं। बस यही है contact tracing. By tracing the contact of infected individual, उनको ट्रेस करके है, ट्रेस करने के बाद टेस्टिंग देम फॉर इन्फेक्शन, इनको फिर हम इन्फेक्शन के लिए टेस्ट करेंगे कि इनको इन्फेक्शन तो नहीं है, and isolating to treating the infection, और उसे आइसोलेट करेंगे या ट्रीट करेंगे इन्फेक्शन को। This public health tool aim to reduce infection in population. इसका एक ही मकसद है कि, अ, इन्फेक्शन कम से कम हो, ठीक है ना। तो contact tracing से काफी सारी चीजें कोविड नाइनटीन वाली याद आ गई होंगी, ठीक है। आगे आते हैं। अब गोल क्या है contact tracing का, मकसद क्या है, हम सबको पता है, मैंने समझाया, समझ में आ गया होगा। इंटरप्ट ऑन गोइंग ट्रांसमिशन, हम चाहते हैं इंटरप्ट टूट जाए, ये जो एक ये इससे मिल के आया, उससे चार लोग मिल के आए, उससे चार लोग मिल के आए, हम चाहते हैं कि ये श्रृंखला टूट जाए, अदरवाइज आगे बीमारी फैलती चली जाएगी। इंटरप्ट कर देना है हमें, इंटरप्ट करना है ongoing transmission and reduce the spread of infection. Infection को, इन्फेक्शन का फैलाव कम करना है, है ना, स्प्रेड मतलब फैलाव। Alerting contact to the possibility of infection, alerting contact to the possibility of infection, जो जो कॉन्टैक्ट में आए हैं उनको अलर्ट करना कि भाई आपको इन्फेक्शन हो सकता है, एंड ऑफर प्रिवेंटिव सर्विसेज और प्रोफाइलैक्टिव केयर, और उन लोगों को जो जो मिल के आए हैं लोग जिनको संभावना है उनको प्रिवेंटिव सर्विस देना कि भाई बचाओ अपने आप को, बचाव कार्य जो होते हैं, और प्रोफाइलैक्टिव केयर कि किसी और को वो ना फैलाएं आगे। ऑफरिंग डायग्नोसिस, उनकी डायग्नोस वगैरह की जाती है, काउंसलिंग की जाती है, treatment to already infected individual, ठीक है, जो ऑलरेडी इन्फेक्टेड हो चुके हैं उनको डायग्नोस किया जाएगा, काउंसलिंग किया जाएगा, ट्रीटमेंट किया जाएगा उनका। If the infection is treatable, helping prevent reinfection of the originally infected patient. अगर इन्फेक्शन ट्रीटेबल है तो कोशिश की जाती है कि जो ऑलरेडी इन्फेक्टेड है वो वापस से री इन्फेक्ट ना हो जाए, दोबारा से इन्फेक्ट ना हो, उसको भी तो बचाना है भाई। मैं मान लो किसी को, ये जो बंदा है इसको ऑलरेडी इन्फेक्शन है, जो मिलने आया है वो भी इन्फेक्टेड था, फिर से इन्फेक्शन हो गया इसको, डबल इन्फेक्शन हो जाएगा फिर।
Learning about the epidemiology of disease in the particular population, इसका दूसरा एम किया, हम epidemiology को समझना चाहते हैं डिजीज की। Being a tool in multifaceted prevention strategy to efficiently curb the spread of infectious disease. एक तरह का ये टूल है, एक तरह का यंत्र है क्या, contact tracing, जो कि हेल्प करता है मल्टीफैसेटेड प्रिवेंशन स्ट्रेटजी। किन किन प्रकार से, कई तरीकों से जो हम प्रिवेंशन स्ट्रेटजी अपनाते हैं, रोकथाम की स्ट्रेटजी को, टू इफेक्टिवली कर्व, कर्व मतलब रोकना, the spread of an infectious disease. जब कई प्रकार से हम किसी को क्या कर सकते हैं, प्रिवेंशन स्ट्रेटजी, मल्टीफैसेटेड, कई चेहरे वाला प्रिवेंशन, जब हम कई प्रकार से प्रिवेंशन करने की कोशिश करते हैं, रणनीति अपनाते हैं, तो वो ये जो होता है contact tracing, ये हेल्प करता है बीमारी को रोकने में, ठीक है। morbidity हम सब जानते हैं, morbidity क्या होती है। morbidity का मतलब होता है बीमारी और mortality मतलब होता है मौत। तो डेफिनेशन morbidity, तो from Latin morbidus meaning sick, बीमार, अनहेल्दी, is a disease state, यह एक बीमारी की अवस्था है, डिसेबिलिटी और poor health due to any cause. किसी भी प्रकार से आप बीमार हैं, अनहेल्दी हैं, ठीक है, तो वो morbidity कहलाती है। क्या कहलाती है? morbidity. आपको सरदर्द भी हो रहा है तो आप मॉर्बिड हैं। The term may be used to refer the existence of any form of disease. Morbidity का मतलब आप किसी भी प्रकार की बीमारी से अगर ग्रस्त हैं तो आप मॉर्बिड कहलाएँगे, ठीक है, morbidity कहलाती है। और to the degree that the health condition affect the patient, ठीक है, वो एक ही मतलब हो गया दोनों का। morbidity का मतलब क्या हो गया, आप किसी भी प्रकार की बीमारी से अगर ग्रस्त हैं तो वो morbidity के अंदर आती है, वो मॉर्बिड कहलाता है। Morbidity refer to the state of being diseased और अनहेल्दी विद इन अ पॉपुलेशन, वो एक ही बात होगी, पॉपुलेशन के अंदर किसी प्रकार की अगर बीमारी है तो morbidity कहलाती है। इसी तरह mortality, जब मौत हो जाती है, mortality shows the number of death in a particular population, किसी पॉपुलेशन में कितनी मौत हो गई है वो mortality दर्शाती है ये, ठीक है ना। उसी प्रकार किसी पॉपुलेशन में कितने लोग बीमार हैं वो morbidity कहलाती है। It is expressed as the number of death per 1 lakh people per year. Mortality को हम कैसे देखते हैं कि 1 लाख, जैसे कि मान लो 5 लाख लोग हैं तो 1 लाख पे कितने लोगों की मौत हो गई है। It is a measured with the help of system such as simplified acute physiology score, SAP 2, SAP 3, एक तरह के टूल होते हैं जांचने के, एक तरह के मैथमेटिकल फॉर्मूले हैं, ठीक है। अपाचे 2, ग्लासगो, कॉमा स्केल, ये सब तरीके हैं कि हम mortality को किस प्रकार से नापते हैं किसी पॉपुलेशन में, ठीक है। तो सिंपल सी बात समझे, mortality के अंदर दो चीजें निकल के आती हैं। mortality का मतलब फ्रीक्वेंसी ऑफ डेथ, कितनी मौतें हो गई हैं, और mortality rate, number of death divided by the number of individual at risk in definite population over a defined period of time.
ठीक है, तो mortality रेट क्या होती है? नंबर ऑफ डेथ, कितने लोग मर गए और कितने लोग मरने की कगार पे थे। या सिंपल सी बात समझा जाए इसे, कितने लोग मर गए, जैसे कि मान लो टोटल पॉपुलेशन थी कितनी, हजार, जैसे यहां पर इसको देखते हैं 2.4 death per thousand giraffe year in the population of North America zoos. यानी कि मान लो सपोज पहले कितने थे, हजार जिराफ थे और साल भर के अंदर उनके अंदर सपोज, हम्म, आठ डेथ हो गई हैं, तो इनिशियल पॉपुलेशन कितनी थी और कितनी मौत हो गई डिवाइड करते हैं तो हमारे पास एक रेट निकल के आता है, ठीक है ना। परसेंटेज कर देंगे आगे हंड्रेड लगा देंगे तो परसेंटेज निकल के आ जाता है। इसी तरह morbidity, morbidity क्या होता है? स्टेट ऑफ बीइंग डिजीज्ड, एक बीमारी की अवस्था है। फ्रीक्वेंसी ऑफ डिजीज इंडिविजुअल, कितने लोग बीमार हैं, क्या दर है उनकी, क्या फ्रीक्वेंसी है। Morbidity rate, number of disease divided by the number of individual at risk, कितने लोग बीमार हैं और कितने लोग, टोटल कितने लोग हैं, ठीक है ना, in a defined population over a defined period of time. तो वही निकालने थे, एक पट, एक साल के लिए निकालते हैं हम लोग, हर साल के लिए, पांच साल के लिए, जैसा भी होता है, कितने लोग बीमार हैं और टोटल कितने लोग थे, तो morbidity रेट निकल के आ जाती है हमारी। Example, 40% of all Bali mynas, Bali जो मैना, मैना, मैना का बात जिक्र हो रहा है यहाँ पर, in North America zoos were diagnosed with toxoplasmosis between 1990 और 2000। तो 40% रेशो निकल के आया था, कितनी थी और कितनी बीमार थी उनका डिवाइड करके इंटू हंड्रेड करेंगे तो परसेंटेज निकल के आती है। खैर उसके हमें मतलब नहीं है, लेकिन सिर्फ इतना समझना है, सिंपल सा है, mortality, डेथ, morbidity, बीमारी। रेट का मतलब हम सिंपल क्या करते हैं, कितने मर गए, टोटल कितने थे, इंटू हंड्रेड कर देंगे। सेम इसमें कितने बीमार हुए, कितने थे, इंटू हंड्रेड कर देंगे, तो morbidity रेट निकल के आती है। क्लियर है? तो ये सारे टर्म्स थे epidemiology के अंदर जो हमको समझने थे और क्लियर करने थे। ओके, ये टॉपिक हमारा खत्म हो जाता है, ठीक है। तो करना क्या है, अच्छे से पढ़ना है, रिवाइज करना है, ठीक है। नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आता है तो। और ये अपना मस्त ऐप है, काफ़ी सारे बच्चे से जुड़े हुए हैं, आप जुड़ना चाहते तो जुड़ सकते हैं। और सबसे ज़रूरी काम जो करना है वो रिवीजन का करना है बेटा, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.